इस लेक्चर के अंदर आपको जिस चीज़ से आशना करवाने वाला हूँ वो है जी python को यूज़ करते हुए feature encoding कैसे की जाती है। बहुत आसान है, बेतहाशा नहीं, बेइंतहा कौन सा लफ्ज़ होता है, जो भी होता है, इतना ज़्यादा इंसान है, इंसान है क्या बोली जा रहा हूँ, इतना ज़्यादा आसान है कि आपके होश तक नहीं जाएंगे। Let's see, मैं स्क्रीन शेयर करता हूँ। यहाँ पे आने के बाद अब आपको पता है कि हमने यहाँ पे एक नई नोटबुक बनानी है, क्योंकि पिछली नोटबुक्स के साथ ही हम नई नोटबुक रखते हैं। Zero seven underscore encoding dot I P Y N B. यहाँ पे अब हम encoding स्टार्ट करेंगे और मैं बड़ी जल्दी जल्दी आपको दिखाऊंगा ताकि आपको समझ लग जाए। feature encoding, और आपको पता है कि मैं गिटहब कोपायलट को यूज़ करता हूँ, और आपको पता ये भी होना चाहिए कि जब भी मैं गिटहब कोपायलट को यूज़ करता हूँ it helps me a lot. For example feature encoding is, मैं ऐसे लिखूंगा और आपको पता है कि नोटबुक के अंदर ये ऑटोमेटिकली कंप्लीट कर देगा। Is the process of transforming categorical features into numeric features. Simple, ठीक है। This is necessary because machine learning algorithm can only handle numeric features. There are many different ways of encode categorical feature and each method is unique its own advantages and disadvantages. In this notebook, we will explore some of the most popular method of encoding categorical features. अब देखिएगा, such as मैंने सिर्फ उसको एक ना go through दिया, one hot encoding, label encoding, ordinal encoding, there are many other encodings, लेकिन ये तीन हम बेसिकली अभी देखेंगे। मैं यहाँ पे बाइनरी encoding कर देता हूँ, तो ये हम देखने वाले हैं। और वन हॉट encoding को मैं सेकंड नंबर पे लेके जाऊँगा, बल्कि थर्ड पे, ताकि पहले आपको सिंपल वाली जो है उनसे आशना करवा दूँ, ठीक है। And this is how you can develop your notebooks whenever you are writing something. अब यहाँ पे कर्नल साहब सेलेक्ट करते हैं हम। यहाँ पे मैं अपनी लाइब्रेरीज इंपोर्ट करता हूँ, इंपोर्ट लाइब्रेरीज। यहाँ पे सबसे पहले आएगा जी import pandas as P D, import numpy as N P, matplotlib and then seaborn. ये मेरे लिए काफ़ी हैं फ़िलहाल के लिए, और फिर हम आहिस्ता आहिस्ता बाकी देखेंगे, ठीक है। ये मैंने कर ली जनाब इंपोर्ट लाइब्रेरीज। ये आपको भी पता है कैसे करनी है, तो मैं इस पर ज़्यादा टाइम नहीं लगाता, हम आगे मूव करते हैं। यहाँ पे मैं डेटा लोड करता हूँ, डेटा लोड, और यहाँ पे मैं डेटा जो लोड करूँगा वो होगा जनाब हमारा S N S dot load data set. और डेटा आज हम डिफरेंट यूज़ करेंगे, टिप्स के नाम से डेटा है, उसको हम यूज़ करने वाले हैं। एंड here we go, ये जनाब टिप्स का डेटा जो हम आज यूज़ करेंगे, ठीक है। यहाँ तक क्लियर होगी बात आपको।
राइट, टिप्स का डेटा हम यूज़ करेंगे। टिप्स के डेटा में जनाब ये हमारे पास कुछ वेरिएबल हैं, एक सेक्स का है, एक स्मोकर का है, डे है, टाइम है एंड साइज है। सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि कौन सा वेरिएबल कहाँ पे है। हमने लेबल encoding करनी है, but for before that let's see the value count of time. ठीक है, टाइम का वैल्यू काउंट देखते हैं। तो मैं यहाँ पे डी एफ के अंदर टाइम लिखता हूँ डॉट वैल्यू काउंट्स। ये देखें हमारे पास डिनर एंड लंच टाइम है, दो टाइम है सिर्फ। ठीक है, अब इसके अलावा डे हम देखते हैं, मैं यहीं पे चेंज लाता हूँ, Friday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, ये हमारे पास दिनों के आ गया। फिर हमारे पास है जी स्मोकर, हम उसको भी देखते हैं, स्मोकर, तो ये हमारे पास है जी नो एंड येस। फिर हमारे पास अगला जो कैटेगरी है वो है sex, male and female, right. तो हमारे पास एक, एक क्लियर आइडिया आ गया कि हमारे पास कितनी किस्म के डे टाइप्स, चीज़ें हैं कैटेगोरिकल वेरिएबल। सबसे पहले टाइम को हम इनकोड करते हैं। Let's encode the time in feature, oh sorry, label encoder with sklearn. अब sklearn को यूज़ करना है हमने और इनकोड करना है उसे। सबसे पहली बात यह है कि जब भी आपने लाइब्रेरी को इंपोर्ट करना है तो आपके पास प्री प्रोसेसिंग के अंदर लेबल इनकोडर आ जाएगा। इसी के अंदर आपके पास कुछ और इनकोडर भी पड़े हैं, लाइक वन हॉट इनकोडर, ठीक है, और इसी के अंदर ही आपके पास ऑर्डिनल इनकोडर भी पड़ा है। तो ये तीनों के तीनों यहीं से आपने कॉमा लगा के इंपोर्ट कर लेने एक ही दफ़ा, ताकि आप जब भी इस पे काम करें आपको पता होना चाहिए कि हम तीनों को यूज़ कर सकते हैं। मैं इसको रन करता हूँ, it means everything is working fine. अब मैं क्या करूँगा, अब अपने डेटा को लेके आने से पहले मैं लेबल इनकोडर को यहाँ पे बुलाऊंगा एल ई के नाम से, जैसे हमने स्केलर को बुलाया था। मैंने कहा लेबल इनकोडर भाई बात सुन, कहता जी जनाब, कहता क्या काम है। अब मैंने क्या करना है, यहाँ पे टाइम के ऊपर डी एफ के अंदर जो टाइम है उसके ऊपर फिट ट्रांसफॉर्म करना है और उसको डी एफ टाइम का कॉलम को हमने ट्रांसफॉर्म करना है, यानी कि लेबल इनकोडर लगाना है, फिट करना है इस पर और उस डेटा को ट्रांसफॉर्म करके टाइम के अंदर हमने सेव कर देना। या मैं यहाँ पे इनकोडेड टाइम कर लेता हूँ, इनकोडेड टाइम, तो मेरे पास एक नया वेरिएबल यहाँ पे इसी डेटा के अंदर आ जाएगा। तो मैं डी एफ डॉट हेड करता हूँ, रन करता हूँ एंड here you go, हमारे पास इनकोडेड टाइम आ गया। ठीक है, ये हमने ज़ीरो और वन के अंदर इसे कन्वर्ट कर दिया, लेबल इनकोडर हो गया। कैसे हुआ है मैं अभी आपको दिखाता हूँ। मैंने यहाँ पे डी एफ जो है इसका काउंट चेक किया था, ये था हमारे पास। अब मैं क्या करता हूँ, इनकोडेड टाइम का काउंट चेक कर लेते हैं।
And here you go. Check करें जी, डिनर का हमारे पास ज़ीरो आया है और वन आया हमारे पास लंच का, राइट। सो इस तरीके से हमारा डेटा इनकोड हो गया यहाँ पे, क्योंकि ये मैंने हेड की है इस वजह से सिर्फ ज़ीरो आ रहा है। अगर मैं यहाँ पे पंद्रह लिखूँ <coughs> तो ये हमारे पास अभी भी ज़ीरो आ रहा है क्योंकि डिनर टाइम हमारे पास आ रहा है। तो बजाय इसके मैं यहाँ पे इसको डी एफ डॉट टेल करके देख लेते हैं, तो ये हमारे पास अभी भी ज़ीरो आ रहा है। That means कि हमारे पास डिनर का टाइम ज़्यादा है और हमारे पास जो दूसरा टाइम है वो कम है। खैर बाय the way इस तरीके से आप डेटा को चेक कर सकते हैं। ये आपका डेटा टाइम इनकोड हो गया यूजिंग लेबल इनकोडर, राइट जी। लेबल इनकोडर ऐसे यूज़ होना है। अब हम करते हैं एक और चीज़ को encode using ordinal encoder. Ordinal encoding the data, the किस कॉलम को हम करें, चले हम कर लेते हैं, अ, डेज को, ठीक है, क्योंकि थर्सडे फ्राइडे सैटरडे संडे एक ऑर्डर में आते हैं। The, uh, day column using specific, specific order, ठीक है। हमने इसके अंदर यानी कि स्पेसिफिक ऑर्डर यूज़ करना है और हमने कन्वर्ट करना है इस चीज़ में। सो, सबसे पहले तो आपने ऑर्डिनल इनकोडर यहाँ पे लिख दिया, फिर ऑर्डिनल इनकोडर की कैटेगरीज कौन-कौन सी हैं आपने उस सीक्वेंस के अंदर इसको लिख देना है, तो ये आपका इनकोड होके आ जाएगा। और लेकिन हम उससे पहले ऑर्डिनल इनकोडर से पहले चेक कर लेते हैं, डी एफ के अंदर डे है डॉट वैल्यू डॉट यानी वैल्यू अंडरस्कोर काउंट्स, तो ये हमारे पास आ गया। थर्सडे से स्टार्ट होते हैं, थर्सडे बासठ है, फ्राइडे उन्नीस है, सैटरडे सतासी है एंड संडे सेवेंटी सिक्स है। तो हमने क्या करना है, जब इनकोड करना है इसे ऑर्डिनल इनकोडर को अप्लाई किया, ऑर्डिनल इनकोडर से हमने इनकोडेड डे लिख दिया and now we will see D F head. Same वही चीज़ है, यहाँ पे ऑर्डिनल इनकोडर आना है और इसके बीच के अंदर बाकी चीज़ें आनी है। अब अगर आप चेक करें, हमने यहाँ पे ऑर्डिनल इनकोडर को कॉल नहीं किया, अब वो भी कर सकते हैं समथिंग लाइक दिस, लेकिन उसके बाद आपको ये इसके अंदर ये चीज़ें बतानी पड़ेंगी। सो बेसिकली हमने किया क्या है, हमने ऑर्डिनल इनकोडर को कॉल किया है और उसको साथ ही बता दिया कि भाई ये काम करना है, ठीक है। हमने कहा ऑर्डिनल इनकोडर यार बात सुन, वो कहता है जी जनाब। तो आप बताते हैं यार ये काम करना है कि थर्सडे को ये बना दो, फ्राइडे को ये, सैटरडे को ये, संडे को ये, वन टू थ्री फोर या ज़ीरो वन टू का इनको इनकोडेड दे दो। कहता ठीक है बताएं कहाँ पे डेटा, तो आप कहते हैं ये डेटा पड़ा है जिसको ट्रांसफॉर्म करके आपको दे देता है। एंड here you go, आपके पास इनकोडेड डेज आ गए। लेकिन अगर आप गौर करें इनकोडेड डे के साथ अब आपके पास अगर वैल्यू काउंट देखें डी एफ के अंदर encoded day dot value count, Here you go. Check कीजिएगा, आपका जहाँ पे थर्सडे है वहाँ पे ज़ीरो आया है, जहाँ पे फ्राइडे है वहाँ पे वन आ गया है, जहाँ पे सैटरडे है वहाँ पे टू आया एंड then जहाँ पे आपका संडे है वहाँ पे थ्री आया। अगर हम ये ना लगाते, से फॉर एग्जांपल मैं इन्हें रिमूव कर देता हूँ, अब इसको रन करता हूँ, अब देखते हैं क्या होता है। You see, अब आपके पास जो हाईएस्ट है उसका वन होगा, फिर उससे लोएस्ट का टू, फिर थ्री, फिर ज़ीरो यहाँ पे एंड पे। अब ये हुआ है कि आपका नंबर की बेस पे रेंडमली जो पहले वैल्यू आ रही थी वो पहले इनकोड हो गई है, यानी कि ज़ीरो सबसे पहले वाले जो वैल्यू हुई वो हो गया, फिर वन वाला, फिर टू वाला, फिर थ्री वाला। सो हमारे पास ऑर्डर नहीं आया, एवं इधर उधर की encoding हो गई। इस वजह से हम ऑर्डिनल encoding को यूज़ करते हैं। हम स्पेसिफाई करते हैं कि किसको वन कहना है, किसको टू कहना है, किसको थ्री एंड किसको फोर। ये मैंने इसको लगाया and now you can see the order. सही है जी। तो ये होगी हमारी ऑर्डिनल encoding. अब हम करते हैं one hot encoding. One hot encoding on, मैं कह देता हूँ कि जी आप डे कॉलम पे ही वन हॉट encoding कर दें, ठीक है, डे कॉलम के ऊपर ही। सो आपने वन हॉट इनकोडर को ऐसे बुला लेना and then you will do the same thing, one hot encoder fit transform D F day के ऊपर टू अरे। आप इसको अरे के अंदर भी कन्वर्ट कर सकते हैं या आप चाहें तो इसको सैम्पलिंग, सैम्पल के थ्रू आप डिफरेंट किस्म की शीट्स के अंदर भी कन्वर्ट कर सकते हैं। So I will do like this और सिंपली इसको रन करते हैं तो ये हमारे पास अरे आ गई। आपको पता है कि पहला डे, दूसरा डे, तीसरा डे एंड चौथा डे, और अगर चेक करें तो आपका जहाँ पे वैल्यू कोई आ रही थी तो वही आपके पास यहाँ पे उस तरीके से आ रही है। मिसाल के तौर पे अगर आप गौर करें तो यहाँ पे सबसे पहले कॉलम में तीसरे नंबर पे जो वैल्यू है वो वन है, ठीक है। सो इसका मतलब है कि तीसरे नंबर पे जो भी वैल्यू आ रही है that is going to show here. लेकिन आपको पता है कि ये ऑर्डिनल डेटा है। So what we can do, we can choose another thing. For example मैं स्मोकर को चूज़ कर लेता हूँ यहाँ पे कॉलम को। अब चेक करें, अगर आपका पहले डेटा में स्मोकर है तो कुछ इस तरीके से आपका वन हॉट इनकोड बन जाएगा, लुक, ठीक है। और वन हॉट इनकोडर क्या होता है, ये असल में यूज़ तब होता है जब आपके पास मल्टीपल कैटेगरीज हों। ज़्यादातर आप लेबल इनकोडर को यूज़ करते हैं। ये डायमेंशन को भी इंक्रीज़ कर देता है। अब इसको मैं फर्दर यहाँ पे अगर आप कहें सेक्स पे लगा के दिखाओ दिखाओ तो ये हो जाएगा, ठीक है। So you can actually do this thing और आप encoding इसकी इस तरीके से कर सकते हैं। वन हॉट encoding जो है ये ज़्यादातर यूज़ तब होती है जब आप एडवांस लेवल पे डिफरेंट कैटेगरीज को डील कर रहे होते हैं। Otherwise usually you don't need to use this one hot encoding. आप लेबल encoding और दूसरी जो encoding की आपको टाइप बताइए आप उस पर भी काम चला सकते हैं, ठीक है। लेकिन हम एक और एग्जांपल देखते हैं वन हॉट encoding के एक अदर डेटा सेट पे। Example of one hot encoding, उसको लिए हम क्या करते हैं, से फॉर एग्जांपल हम टाइटैनिक का डेटा लेते हैं, एस एन एस, मैं यहाँ पे डी एफ बल्कि यहाँ पे टाइटैनिक लिख देते हैं। Titanic is equal to S N S dot load data set Titanic, और ये हमारे पास टाइटैनिक का डेटा आ गया। अब हमने क्या करना है, वन हॉट इनकोडर को यूज़ करना है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ one hot encoder is equal to one hot encoder. और फिर हम क्या करते हैं, हम कोई एक ऑब्जेक्ट बना लेते हैं वन हॉट इनकोडर का टाइटैनिक डेटा में। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कह देता हूँ embark, embark one hot encoder, और ये हमने उस डेटा को इनकोड कर दिया यहाँ पे एम्बार्क्ड वन हॉट इनकोडर, <clears throat> ठीक है। अब सिंपली आप जब ये वाली चीज़ यूज़ करते हैं तो आप इसको एरे के अंदर भी कन्वर्ट कर सकते हैं या आप इसको डिफरेंट किसी और डेटा सेट में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। आप एक और काम कर सकते हैं, जस्ट अ मिनट, यहाँ पे ये आपके सामने, सॉरी मैं पूरा कोड लेके आता हूँ ताकि हमारा टाइम बचे और आप देख सकें कि कैसे ये काम कर रहे हैं। सो, हमने वन हॉट इनकोडर बुलाया, ठीक है। स्पार्स को आप फॉल्स कर सकते हैं या ट्रू भी कर सकते हैं, we will talk about this in a minute. फिर आप वन हॉट इनकोड एम्बार्क्ड का जो आपका कॉलम है उसको वन हॉट इनकोड करते हैं, ठीक है। फिर वन हॉट डेटा फ्रेम के अंदर P D dot data frame के अंदर आप क्या करते हैं, वन हॉट एम्बार्क्ड को डालते हैं, ठीक है, और कॉलम्स वन हॉट इनकोडर वाले ले लेते हैं, उसके फीचर नेम जो हैं एम्बार्क्ड वाले ले लेते हैं, सिंपली वही जो एम्बार्क्ड का था। फिर आप यहाँ पे कॉन्कैटिनेट करके जो भी आपका डेटा है एम्बार्क्ड वन हॉट encoding के साथ कॉलम के साथ आप उसको लगा देते हैं। तो यहाँ पे अगर मैं टाइटैनिक डॉट हेड करूँगा then I can see this data here. अब आप चेक करें कि हमारा डेटा यूजुअली अलोन तक ख़त्म हो जाता है, ठीक है। अगर मैं आपको बिफोर एंड आफ्टर वाला डेटा दिखाऊं, से फॉर एग्जांपल मैं कॉपी एंड टाइटैनिक हेड करूं, तो यहाँ पे चेक करें हमारा डेटा अलोन तक ख़त्म हो रहा था। लेकिन हमने क्या किया, हमने <coughs> एम्बार्क टाउन जो था ना उसका वन हॉट encoding की और वो हमने यहाँ पे दिखा दी। तो जो सी से आए थे, यानी कि जो शेरब्रोक से आए थे, क्वींसटाउन से आए थे या साउथहैम्पटन से आए थे, ये तीन हमारे पास जो एग्जाम्पल्स हैं एम्बार्क्ड की, उसको हमने यानी कि ये एम्बार्क्ड वाले कॉलम को हमने वन हॉट इनकोड किया। इसकी सारी encoding यहाँ पे आ गई कि जहाँ जहाँ पे आपके पास वन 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 आता जाएगा, इसका मतलब है उस कॉलम के अंदर आपके पास एम्बार्क्ड सी है।
जहाँ पे वन वन आता जाएगा इस कॉलम में वहाँ पे आपके पास क्यू है, जहाँ पे वन वन आता जाएगा वहाँ पे आपके पास एस है। फिर यही नहीं, हमने नन वैल्यूज़ यानी कि नॉट अ नंबर वैल्यूज़ को भी यहाँ पे शो किया। तो जितने भी आपके पास टाइप्स ऑफ वैल्यूज़ होती हैं वो इस तरीके से आप वन हॉट encoding के थ्रू कर सकते हैं, यानी कि आप डिफरेंट कॉलम्स आपके बन जाते हैं। सेम काम आप टिप्स वाले में भी कर सकते हैं, which we have done here. तो इसको भी आप डेटा के अंदर कंकैटिनेट कर सकते हैं, क्योंकि एरेज हैं, एरेज को डेटा फ्रेम में आप कन्वर्ट करेंगे and then you can actually add that data back to your original data. तो ये इस तरीके से वन हॉट encoding जो है आपके पास काम आ जाती है। ठीक है जी, हमने कौन कौन सी देख ली, लेबल encoding देख ली, ऑर्डिनल encoding देख ली और वन हॉट encoding हमने देख ली। एक और किस्म की encoding जो होती है जो मैंने आपको बताया, that is called binary encoding. उसके लिए आपको एक, अ, लाइब्रेरी इंस्टॉल करनी पड़ेगी और फिर उसके थ्रू ये बाइनरी encoding होगी, which is categorical, uh, category in encoders. मैं आपको वो दिखा देता हूँ and then we have to use that library. For example, अगर मैं यहाँ पे from, uh, pip install, pip install category, category encoders import binary, नहीं बाद में करते हैं import। ये मैंने pip install category, category encoder, ये एक लाइब्रेरी है, इसको आप इंस्टॉल करेंगे तो ये बेसिकली आपको सिर्फ encoding का फंक्शन फराहम करती है। और मैं इसको इंस्टॉल कर रहा हूँ। Sometimes it takes a lot of time to install, लेकिन हम यहाँ पे, अम, आपको इस वजह से मैं साथ साथ बता रहा हूँ ताकि आप ये मेरे साथ कर सकें। एक्सक्लेमेशन मार्क इस वजह से लगाया ताकि यहाँ पे इन लाइन मैं इसको इंस्टॉल कर सकूँ and it will show me something in a minute. लेकिन मीन वाइल इंस्टॉलेशन के दौरान दौरान मैं आपको इसका कोड दिखा देता हूँ जो आप यूज़ करते हैं। फ्रॉम कैटेगरी, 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 ये मेरे पास इंस्टॉल हो चुकी है। मैं इसकी आउटपुट को यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ ताकि मेरे पास ये ऐसे रहे। आपने इंस्टॉल करनी है तो आप इसे कर लीजिएगा। Category encoders, from category encoders हमने इंपोर्ट करना है, कोई भी चीज़ आप कर सकते हैं। से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे बाइनरी इनकोडर को करता हूँ, ठीक है। अब बाइनरी इनकोडर को जारी बात है जब आपने बुलाना है तो इसी तरीके से बुलाना है जैसे scikit-learn के अंदर बुलाते हैं। फिर आप जिस डेटा को ट्रांसफॉर्म करना चाहते हैं आप उसको बुला सकते हैं। से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे टिप्स के डेटा में से कोई चीज़ जो है उसको इनकोड करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे D F is equal to S N S dot load data set, दोबारा से टिप्स जानबूझ के मैं लिख रहा हूँ ताकि जो डेटा है मेरे पास टिप्स का उसको हम इनकोड कर सकें, ना कि किसी और को करें। ओके हेड, ये हमारे पास टिप का डेटा है। बाइनरी इनकोडर्स आप बुलाए, अब हमने डी एफ करके टिप के अंदर बाइनरी इनकोड कर लेनी, कोई भी चीज़ होगी डी एफ के अंदर encoded underscore day is equal to, हम कोई भी चीज़ इनकोड कर सकते हैं। से फॉर एग्जांपल मैं डे को नहीं करता यहाँ पे, मैं चलें डे को करके देख लेते हैं, फिर हम देखते हैं कि क्या सीन होता है यहाँ पे।
Error, I knew it because it's it actually gives us an array. So हम यहाँ पे df underscore binary, ये देखें जी, <clears throat> हमने डे को यहाँ पे किया, हमारे पास डे ज़ीरो, डे वन एंड डे टू आ गया, ठीक है। और अगर आप गौर करें हमारे पास डे के अंदर थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे, संडे चार दिन थे, तो हमारे पास यहाँ पे तीन कैसे आ गए, because then it actually compressed one of the days here. और इसका मतलब है जहाँ पे ये तीन ना हुए वहाँ पे वो चौथा होगा सिंपली, ठीक है। तो ये डायमेंशन थोड़ी सी कम कर देता है। समझ आ गई बात की कि जहाँ पे ये तीन नहीं है वहाँ पे वो चौथा अवेलेबल है, वो ऑटोमेटिकली वहाँ पे आ जाएगा। So we can actually embed that into our data set as well, और आप इसको P Ds dot data frame के अंदर करके भी इसको एम्बेड कर सकते हैं, जैसे हमने पिछला डेटा फ्रेम किया था which was here one hot encoder, और हमने यहाँ पे डेटा फ्रेम इसका बनाया था और फिर इसको कंकैटिनेट किया था। You can actually concatenate this thing, but <coughs> main चीज़ ये है कि आपको करके दिखा दिया जाए कि ये कैसे होते हैं। अब यही नहीं, इसके अलावा और भी टाइप्स हैं encoding की, और देर आर मैनी टाइप्स। तो आपका असाइनमेंट ये है यहाँ पे, how many types of feature encoding are there, पहली ये है, और दूसरा काम आपका इसी के थ्रू है, when to use which type of feature encoding. ये आपके दो क्वेश्चन हैं जी असाइनमेंट के, और ये असाइनमेंट आपने एज सून एज पॉसिबल करके कमेंट सेक्शन के अंदर जो है इसको पेस्ट करना है, ठीक है। ये दोनों असाइनमेंट है, स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं, और ये असाइनमेंट सभी को जमा करवानी ज़रूरी है जो हमारे साथ ऑलरेडी इस काम पे लगे हुए हैं और इनरोल्ड हैं इस कोर्स के अंदर, और जो नहीं इनरोल्ड उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप भी इनरोल करवा लें। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। एंड आहिस्ता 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 हम at the end of our lectures जो हैं वो जा रहे हैं और Machine Learning को समझ रहे हैं, ठीक है। ओके जी, यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। अब नेक्स्ट लेक्चर्स पे हम मूव करते हैं।